It's full, it's down the ground.
Cricket की खबरों के लिए IndiaTV cricket YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाएं। नमस्कार, IndiaTV cricket पर आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी, मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी वैभव भोला। वैभव, बहुत स्वागत है, very good evening.
Jyotsna, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
<laughs> Thank you, thank you. बहुत अच्छा लगता है ना जब कोई आपका भी स्वागत करता है और मेरा भी स्वागत हो रहा है। बहरहाल स्वागत तो हमें आज के उस फैसले का भी करना चाहिए जो अब से कुछ ही देर पहले हुआ है, यानी कि टॉस का फैसला। इंडिया टॉस जीत गई है और इंडिया ने बहुत ही अच्छा फैसला लिया है।
नहीं, फैसला तो आपने अच्छा लिया, लेकिन
लेकिन क्या ये फैसला इंडिया अपने पक्ष में भुना पाने में कामयाब हो पाएगी पिछले मैच की बल्लेबाजी को देखते हुए वैभव?
देखिए बड़ा क्रूशल रहता है ज्योत्सना, जब भी आप टी ट्वेंटी मैचेस खेलते हैं और वो भी ऐसी कंडीशंस में जब आप मैच खेलें कि बहुत ज़्यादा ग्राउंड पर ड्यू रहने वाला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप टॉस ज़रूर जीतें। अगर देखिए, अगर आप टॉस ही हार जाएंगे फिर आप पहले आ जाएंगे आप बल्लेबाजी करने, और दूसरा आपको गेंदबाजी करनी पड़ेगी और फिर आपको जो गीली गेंद से जो गेंदबाजी होती है वो करना बहुत मुश्किल होता है।
फर्स्ट लेग कमजोर हो गया,
और इंडियन टीम को टी ट्वेंटी की मैं बात करूँ, वनडेज की बात करूँ, चेस करना ज़्यादा पसंद है। वो virat kohli का कहा जाता है कि विराट को चेस पसंद है, तो ठीक है, चेस मास्टर virat kohli को एक बड़ा शानदार आज मौका मिलेगा। बहुत लंबे समय से अगर मैं कहूँ एक बड़ी पारी तो उनके बल्ले से नहीं आई।
ड्यू है, हम्म
हालांकि टी ट्वेंटी में बहुत कम विराट के पास चांस होता है कि जब शुरुआत में जो ओपनर्स होते हैं वही आके इतना आके कमाल कर देते हैं कि विराट के पास शतक मारने का तो बड़ा कम चांस होता है। तो आज आप यही चाहेंगे जितने भी भारत के बल्लेबाज आज बल्लेबाजी करने हैं, रन बनाए, और जो पहला आप मैच में आपको हार मिली है उसका जो थोड़ा गम मिला था दर्शकों को वो मिल जाए।
उसको कम करें।
लेकिन ज्योत्सना देखिए, प्लेइंग इलेवन पे
प्लेइंग इलेवन पर आप क्या कहेंगे? दो दो बदलाव के अलावा और हाँ।
शिखर धवन वेरी अनफॉर्चुनेट, या तो आप उनको पहला मैच ना खिलाते, अगर आपने उनको पहला मैच खिलाया तो आप एटलीस्ट उनको दो मैच दीजिए खेलने के लिए।
हाँ। ये इतनी विश्वास की कमी क्यों है प्लेयर्स पर? मतलब अब बल्लेबाज को तो मुझे लगता है मौके मिलने चाहिए ना।
मैं इसका आपको बताऊं, दो एक या दो दिन में virat kohli का एक पीसी का जूम लिंक आएगा मेरे पास।
हाँ। हाँ।
हर मैच से पहले, जब भी मतलब जब भी next virat kohli press conference करेंगे तो मैं उस जूम लिंक को आपको फॉरवर्ड करूंगा।
हाँ।
आपको ये क्वेश्चन virat kohli से पूछना है, या जब अगली बार रवि शास्त्री आएंगे तो आप बिल्कुल मैं आपको जूम लिंक सेंड करूंगा, आप जरूर पूछिएगा।
बिल्कुल। हाँ, या हम कोशिश करेंगे कि अगर साथ हो तो पूछें।
गलत फैसला, गलत, बिल्कुल गलत फैसला। या तो आप उनको पहले मैच में ना खिलाते, जब आपने उनको पहले मैच में खिलाया तो आप उनको दूसरे मैच में ड्रॉप कर रहे हैं, इससे जो प्लेयर का कॉन्फिडेंस है वो बहुत कम होता है।
बिल्कुल। हाँ।
और शिखर धवन आज जितना भी हमें ग्राउंड पे नजर आए, जो ब्रॉडकास्ट चैनल पे मैच के आप देखते हैं कि प्रैक्टिस कर रहे थे, तो शिखर धवन बहुत ही मतलब थोड़े परेशान नजर आ रहे थे।
हम्म हम्म हम्म
तो चलिए, शिखर धवन बहुत अनफॉर्चुनेट रहे।
लेकिन जो दो खिलाड़ी अंदर आए हैं,
एक तो बात करूंगा Suryakumar Yadav की, बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि किसी तरीके से इनका इंडिया का डेब्यू हो जाए। देखिए आईपीएल, देखिए हमने आईपीएल में वो तस्वीरें शायद आपको आज भी याद होंगी जो विराट और इनकी जो एक आई कॉन्टैक्ट हुआ था।
टी ट्वेंटी में डेब्यू, हाँ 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 हाँ।
आई
अच्छा, और अच्छा वैभव, कितनी अच्छी बात है ना कि आप अपने गुस्से को कितने पॉजिटिवली अपने बल्ले से गेंद को मारते हुए निकालते हैं, रन्स बनाते हैं।
देखिए आईपीएल में जो भी वो आई कॉन्टैक्ट हुआ था, उसके अलावा Suryakumar Yadav ने बहुत शानदार खेला था।
हाँ।
उसके बाद भी डोमेस्टिक क्रिकेट में भी वो लगातार रन बनाते आ रहे थे। तो तीस साल उनकी उम्र हो चुकी है, और उनकी जो स्टोरीज आप सुनेंगे, उनके इंटरव्यू सुनेंगे तो वो बताते हैं कि देखिए हर बार टीम अनाउंस होती थी, मैं बहुत रन बनाता था, मेरा नाम नहीं आता था और मैं बहुत ज़्यादा निराश होता था।
हम्म।
अब आपकी निराशा सूर्य कुमार जी खत्म हो गई है, आज आपको मौका मिलने वाला है।
हम्म।
हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि आज जाते आप शतक बनाइए, लेकिन जितना भी आपको आज मौका मिले, जितनी गेंदें मिले, उसमें कोशिश ये करिए कि इम्पैक्ट ज़रूर डालिए, क्योंकि अब आपके पास इम्पैक्ट डालने के लिए टी ट्वेंटी टीम में बहुत ही कम समय बचा है।
भुनाइए। हम्म। हाँ। हम्म।
देखिए अब शिखर धवन की तो मुझे लग रहा है जगह ऑलमोस्ट अब आप थैंक यू कर देंगे, क्योंकि आज मुझे लग रहा है कि Ishan Kishan भारतीय टीम की तरफ से ओपनिंग करेंगे, क्योंकि आप लेफ्ट हैंड और वो भी डेब्यू करने वाले हैं Ishan Kishan, तो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड कॉम्बिनेशन बड़ा सेट आपको लगता है, तो Ishan Kishan को भी आज आप ओपनिंग करते हुए देख सकते हैं।
हम्म। अच्छा, ए ओ के एल राहुल, हाँ वो भी डेब्यू कर रहे हैं। हाँ, तो फिर तीसरे नंबर पे हम किसे?
virat kohli नंबर चार पे, सूर्य कुमार नंबर चार पे श्रेयस आएंगे, नंबर पांच पे सूर्य कुमार आएंगे और नंबर छह पे
virat kohli, हाँ, सूर्य कुमार का आएंगे। अच्छा, पिछले मैच में हमने देखा था क्योंकि स्थिति इतनी खराब हो गई थी, तीन विकेट बहुत जल्दी गिर गए थे, तो ऋषभ पंत को प्रमोशन मिला था, विराट के बाद सीधे वही आए थे।
बिल्कुल, हालांकि उस दिन भी जो डिसीजन लिया गया मेरे हिसाब से थोड़ा सा गलत डिसीजन लिया गया था कि आपने उस समय शिखर धवन क्रीज पे मौजूद थे, आपने एक और लेफ्ट हैंड बैट्समैन को भेज दिया, थोड़ा सा आप श्रेयस अय्यर को उस समय भेजते और शिखर धवन एक और नंबर नीचे आते।
तो इस बार भी क्या मैच की सिचुएशन पे डिसाइड होगा? हम्म। हम्म।
ये left hand right hand combination बनाना ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
Rishabh Pant नीचे आते,
उससे क्या होता है, गेंदबाज परेशान होते हैं, गेंदबाज को बार बार अपनी लाइन चेंज करनी पड़ती है, फील्ड बार बार चेंज होती है।
हाँ।
तो अगर आप दोनों ही लेफ्ट हैंड बैट्समैन को भेज देंगे या दोनों ही राइट हैंड बैट्समैन हो जाएंगे तो उसमें जो गेंदबाज है उसको पता होता है कि मैं इसी टप्पे पे लगातार गेंदबाजी करता रहूंगा, जो मेरी फील्डर्स हैं वो इसी पोजीशन पे खड़े रहेंगे और फील्डर्स भी ज़्यादा इधर उधर मूव नहीं करते। तो आप कोशिश ये ज़रूर रखिए left hand right hand combination आपकी टीम में हमेशा होना चाहिए। और आज आपके पास Ishan Kishan भी हैं और आज आपके पास लेफ्ट हैंड लेफ्टी बैट करूँ ऋषभ पंत भी हैं।
Suryakumar यादव है,
तो आज बड़े सारे आपके पास आपने दो बदलाव किए हैं, अच्छे बदलाव नजर आए, लेकिन शिखर धवन अनफॉर्चुनेट। और आज आप सिर्फ गए हैं पांच पांच चार स्पेशलिस्ट गेंदबाजों के साथ। मैं हार्दिक पांड्या को एज ए स्पेशलिस्ट गेंदबाज आज काउंट नहीं कर रहा हूं, क्योंकि अभी तक मैंने हार्दिक पांड्या को वो चार प्रॉपर उसी इंटेंट उसी एनर्जी के साथ गेंदबाजी करते हुए नहीं देखा।
हम्म, देखिए नहीं है,
तो आज आपने ये देखिए, virat kohli एक बल्लेबाज, KL Rahul batsman, Ishan Kishan batsman, Shreyas Iyer batsman, Rishabh Pant batsman, Suryakumar Yadav batsman, Hardik Pandya batsman. आठवें नंबर तक आपने मतलब पूरा अगर मैं सातवें नंबर तक आपके प्योर बैट्समैन है, सातवें नंबर तक प्योर बल्लेबाज है, क्योंकि हार्दिक पांड्या की जो चोट का चक्रव्यूह है उससे कितना बाहर निकले ये देखने वाली बात रहेगी।
बल्लेबाजी है, हाँ हाँ,
और आपने आज फिर शार्दुल ठाकुर को खिलाया, भुवनेश्वर को कुमार को खिलाया। देखिए आपने शायद मुझे लग रहा है जो पिछले मैच में गलती की थी यही गलती आपने इस मैच में कर दी है, क्योंकि आपको नवदीप सैनी को जरूर खिलाना चाहिए था, क्योंकि इंग्लैंड के गेंदबाजों ने दिखाया था कि जब आपके पास अगर थोड़ा ज्यादा पेस है, शार्दुल ठाकुर का पेस और नवदीप सैनी की अगर मैं पेस की बात करूं, शार्दुल का पेस नवदीप सैनी से काफी कम है।
युजवेंद्र चहल है, हाँ हाँ, हम्म हम्म,
और ऐसी विकेट पे जो उसने ऐसी विकेट पे जो आज मैं पिच रिपोर्ट भी सुन रहा था कि उसी तरीके से आज बाउंस रहने वाला है, उसी तरीके से जो तेज गति है, तेज गति से अगर आप बॉडी में गेंदबाजी करेंगे, शॉर्ट पिच गेंदबाजी करेंगे तो वो मुश्किल होगा।
एक बात बताइए, हाँ, हम्म, हम्म,
लेकिन आज आपके पास फिर कोई ऐसा तेज गेंदबाज नहीं है, ना शार्दुल ठाकुर उस तरीके से गेंदबाज है, ना भुवनेश्वर कुमार है।
हाँ,
भुवनेश्वर कुमार की जो पूरी उनकी अगर मैं बात करूं कि उनका जो मेन जो गेंदबाजी की स्ट्रेंथ है वो उनकी स्विंग है। अब स्विंग कितनी ज़्यादा होगी ये हमें देखने वाली बात होगी, लेकिन आपको पेस के साथ ज़रूर जाना चाहिए था कि जो गेंदबाज थोड़ा सा डेक को हार्ड हिट करे। हाँ। और हमने देखा था पिछले मैच में जो इंग्लैंड ने 42 परसेंट जो गेंदबाजी थी वो तो शॉर्ट या तो की थी या जो बैक ऑफ द लेंथ गेंदबाजी की थी।
के गेंदबाज थे, बिल्कुल।
82 परसेंट, सॉरी मैं बयालीस बोल गया, 82 परसेंट जो उन्होंने गेंदबाजी की थी या तो शॉर्ट पिच थी या जब बैक ऑफ द लेंथ गेंदबाजी की थी। तो आज अगर भुवनेश्वर कुमार शॉर्ट पिच करेंगे तो उनको छक्का पड़ेगा, शार्दुल ठाकुर उसी लाइन पे गेंदबाजी करेंगे तो उनको छक्का पड़ेगा क्योंकि उनकी स्पीड उतनी नहीं है। इंग्लैंड के जो गेंदबाज है जोफ्रा आर्चर, मार्क वुड उस स्पीड से, क्रिस जॉर्डन उस स्पीड से गेंदबाजी करते हैं, तो उनके बाद जो गति और गति में जब आती है शॉर्ट गेंद फिर आपको उसको पुल करना, हुक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
अच्छा, मुझे आप एक बात समझाइए, <clears throat> बल्लेबाजी में बदलाव होंगे, जो बैट्समैन है वो चेंज होंगे, ये तो हम एक्सपेक्ट कर ही रहे थे, लेकिन हम लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक पेसर लेकर आएंगे टीम में, लेकिन ये बदलाव ना करना, आप, आपको मालूम है कि इस तरह के मैचेस के लिए जितना इंपॉर्टेंट बल्लेबाजों का रोल होता है उतना ही ज्यादा गेंदबाजों का भी रोल होता है।
एक आप गेंदबाज से तेज गेंदबाज कम है आज भी। बिल्कुल नवदीप सैनी। देखिए जोसना क्या हुआ, देखिए पहले मैच के में जब आपके साथ जो बल्लेबाजों ने अपना स्ट्रगल किया तो आपके दिमाग में आप वो बैठ एक बात बैठ गई कि यार हमारी बल्लेबाजी ने हमें let down किया, तो आपने बल, गेंद अपने बल्लेबाजी को और मजबूत किया और उसमें आपने अपनी गेंदबाजी को वीक कर दिया।
हाँ।
फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए हार्दिक पांड्या एक या कोई भी दूसरा गेंदबाज अगर इंजर्ड हो जाता है तो फिर इस पूरी लाइनअप में मुझे एक ऐसा खिलाड़ी नजर नहीं आ रहा जो थोड़ी भी बहुत भी गेंदबाजी करे।
हम्म देखिए, हार्दिक पांड्या और वॉशिंगटन सुंदर को जैसा कि आपने बोला ये बैटिंग ऑलराउंडर है, मैं इनको गेंदबाजी में काउंट नहीं कर रही हूँ। फिर उसके बाद आपके पास प्योर तीन गेंदबाज कितने रह गए?
नहीं नहीं देखिए मैं ये हम, मेरा हमेशा मानना है कि आपके पास एक छठा गेंदबाजी ऑप्शन होना चाहिए।
तीन। नहीं, जैसे इंग्लैंड की बात करें वो प्योर गेंदबाज उतारता है, ये इधर से क्या दिक्कत है?
नहीं नहीं वो अपने प्योर गेंदबाज भी लाते हैं। देखिए उनके अगर मैं बात करूं आपके एक्चुअली इंग्लैंड ना ऐसी टीम है उनके पास जो तेज गेंदबाजी के ऑलराउंडर्स बहुत ज़्यादा हैं।
हाँ
देखिए बेन स्टोक्स हैं उनके पास, सैम करन है, टॉम करन है, जोफ्रा आर्चर हैं, तो ये तो चार ऐसे हैं जो देखिए मार्क वुड इस मैच में टीम का हिस्सा नहीं है, मार्क वुड को थोड़ा सा आराम दिया गया है।
हाँ। हाँ, वुड है, मार्क वुड है। अच्छा,
तो इंग्लैंड के पास चार ऐसे खिलाड़ी हैं जो तेज गेंदबाजी ऑलराउंडर हैं।
हम्म हम्म
तो इंग्लैंड ने आज फिर अपने आप को अपनी जो स्ट्रेंथ है उसको बैक किया, इंग्लैंड ने अपनी तेज गेंदबाजी को बैक किया है, सिर्फ एक स्पिनर को खिलाया आदिल रशीद को, टॉम करन आए मार्क वुड की जगह पे।
अच्छा, हाँ, और मार्क वुड की जगह टॉम करन आए हैं,
देखिए ये भी तेज गेंदबाज है, बिल्कुल ये भी तेज गेंदबाज है और ये बल्लेबाजी भी अच्छी कर सकते हैं।
मतलब एक ही चेंज हुआ है इनकी टीम में। हाँ हाँ, मेरे ख्याल से आईपीएल में खेले भी हैं।
बिल्कुल खेले, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेले थे, आके कुछ उन्होंने इनिंग्स भी अच्छी खेली थी।
हाँ <clears throat> खेलें, दोनों भाई खेलेंगे।
वही मुझे प्रॉब्लम यही है कि देखिए हार्दिक पांड्या के ऊपर आपने चार गेंद ओवर की जिम्मेदारी दी है, ये बिल्कुल कप्तान को पता होगा, मैनेजमेंट को पता होगा कि वो चार जो ओवर हैं उस इंटेंसिटी के साथ, उस जोश के साथ या उस पेस के साथ डाल पाएंगे कि नहीं।
हाँ। हाँ,
लेकिन फिर भी मेरा मानना है कि इंडियन टीम आज के मैच में इस लाइनअप को देखने के बाद, गेंदबाजी लाइनअप को देखने के बाद इंडियन टीम बहुत वीक है।
फीकी है। अच्छा, तो फिर मेरा अगला सवाल तो डेड ही हो गया जब आपने बोल दिया इंडियन टीम फीकी है।
बिल्कुल
तो चलिए, पहले अब जिस हिसाब से टॉस के बाद फैसला आया, पहले बल्लेबाजी करेगी टीम इंग्लैंड, तो आप स्कोर क्या देख रहे हैं और जो पावर प्ले होगा उसमें आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं?
इंडियन टीम की गेंदबाजी को देखते हुए और जो इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने पिछले मैच में बल्लेबाजी दिखाई है, पहले अगर मैं पहले पावर प्ले की बात करूं तो 50 रन आप मान के चलिए 48 और 50 के आसपास बनेंगे विकेट।
विकेट,
आप बहुत ही आप लकी रहे तो आपको एक या दो विकेट आप मान, एक विकेट शायद आपको मिल जाएगा, क्योंकि आपके पास वैसे गेंदबाज नहीं है ना विकेट लेने वाले, स्पिनर्स आप उन बल्लेबाजों के सामने।
हाँ, अच्छा, खासकर उन बल्लेबाजों के सामने।
और आप मान के चलिए कि इंग्लैंड इस विकेट पे थोड़ा सा अगर वो सेट हो गए 180 से कम तो नहीं बनाएंगे, वो
हम्म हम्म अच्छा, मतलब 180 प्लस, हाँ 180 प्लस हम चल रहे हैं।
कम नहीं बनाएंगे, 180 प्लस ही आप मान के चलिए। और जो इंडियन टीम के लिए प्रॉब्लम्स है, देखिए मेरे को गेंदबाजों में वही है ना, भुवनेश्वर कुमार इतने लंबे समय से इंजरी के बाद आ रहे हैं, आखिरी बार वो आईपीएल में कुछ खेले थे, आईपीएल के दौरान भी इंजर्ड हो गए, पहला मैच में भी बहुत ज़्यादा उनके पास कुछ था नहीं, रन बिल्कुल।
बहुत ज्यादा खेले नहीं है ना।
और शार्दुल ठाकुर की भी मैं बात करूं, शार्दुल ठाकुर का भी वो ऑरा नहीं है। आप शार्दुल ठाकुर को नवदीप सैनी से ऊपर इसलिए खिला रहे हैं क्योंकि वो थोड़ी बल्लेबाजी कर लेते हैं।
हाँ,
देखिए नवदीप सैनी भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, हाँ। उन्होंने भी एक अच्छी न्यूजीलैंड में पारी खेली थी, उन्होंने भी वहां तेजी से रन बनाए थे, तो तेज गेंदबाजी इंडियन टीम की वीक है।
और अब आप अगर हाँ टू जीरो <laughs> नहीं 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 वैभव, <laughs> उम्मीद पे दुनिया कायम है, मैं टू जीरो नहीं ले रही हूँ आपसे।
Two zero until and until and unless until and unless जो आपके चेज मास्टर हैं virat kohli, आज वो कमाल कर दें।
<laughs> हाँ हाँ, मतलब आज जो स्टार परफॉर्मर्स जिन्हें कहते हैं टीम का, उन्हें तो अपनी परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। आपने बैक टू बैक दो बार डक पे गए हैं, ऐसा मतलब ये इस रिकॉर्ड की उम्मीद नहीं थी, और इस तरह के रिकॉर्ड में भी विराट का नाम अगर शामिल होता है तो वो थोड़ा सा चैलेंजिंग और शर्मनाक हो जाता है टीम के लिए। तो मैं उस रिकॉर्ड के बारे में भी बात करना चाहूंगी कि आ, मेरे ख्याल से पहले ऐसे कप्तान हैं जो पांच बार जीरो पे आउट हुए
पहले बल विराट पांच बार ओवरऑल, अब अगर टी ट्वेंटी की बात कर रही है किसकी ओवरऑल, देखिए ये थोड़ा सा मेरे को आप स्टैट शेयर करिएगा, मैं उसके ऊपर बेहतर बता दूं।
ओवरऑल। हाँ, ओवरऑल आया है स्टैट, हाँ
लेकिन ये जरूर है कि virat kohli पिछली जो दो इनिंग्स हैं उसमें जीरो पे आउट हुए हैं।
जीरो पे गए, ये
पहली बार अपने इंटरनेशनल करियर में virat kohli दो इनिंग में जीरो पे आउट हुए हैं। पिछले पांच में से तीन बार विराट, पिछली पांच इंटरनेशनल पारियों में से तीन बार virat kohli जीरो पर आउट हो चुके हैं।
हाँ,
और जब जीरो पे आउट होकर वो गए हैं ना, बड़े अजीब से लगे हैं, बहुत ही मतलब ऐसा लगे कि वो मतलब चौंक गए कि वो आउट कैसे हो गए।
समझ ही नहीं आया उन्हें।
एक बार तो बोल्ड हो गए थे तो उस पर भी अंपायर को रिव्यू मांगना पड़ गया, वो तो अंपायर नहीं मांगते। तो चलिए ठीक है, आज उम्मीद आप ये करेंगे कि देखिए आप गेंदबाजी आपकी बहुत वीक है, बहुत ज़्यादा वीक है, आपके पास कोई स्पेशलिस्ट ऐसा तेज गेंदबाज नहीं है ना इंग्लैंड।
हाँ, लेकिन इस कमजोर कड़ी गेंदबाजी में आपको क्या लगता है विकेट कौन निकालेगा?
हार्दिक पांड्या को आज थोड़ा सा दे देते हैं कि शायद हार्दिक पांड्या आगे कुछ कमाल कर जाए, क्योंकि देखिए जिस तरीके के जो बल्लेबाज है, अगर मैं जेसन रॉय की बात करूं, जॉस बटलर की बात करूं, तो जो इंग्लैंड के बल्लेबाज हैं वो बहुत ही शानदार बल्लेबाज है और उन्होंने इन गेंदबाजों को आईपीएल में खेला हुआ है।
हाँ,
तो ये ऐसे इनके सामने कोई ऐसा, देखिए पिछले मैच में डेविड मलान नीचे आए, मॉर्गन का ज़्यादा बारी, मॉर्गन की तो बारी नहीं आई, तो टॉप के जो चार बल्लेबाज थे उन्होंने ही काम कर दिया। आप सोचिए मॉर्गन जब खेलने आएंगे, बेन स्टोक्स आएंगे, सैम करन आएंगे, तो फिर आपका क्या होगा। और जोफ्रा आर्चर भी आखिरी के एक दो ओवर अगर आपने उनको खिला दिए तो वो भी पंद्रह बीस रन अच्छे से बना सकते हैं। तो इंडियन टीम ने अपनी जो मतलब जो कमजोरी बल्लेबाजी थी उसको मजबूत करने के चक्कर में अपनी जो कमजोर गेंदबाजी को और कमजोर कर लिया है। तो अब देखते हैं, मैच शुरू होने वाला है, मैच की तरफ देखते हैं।
तो हाँ, ये बेस्ट बेस्ट इंडियन टीम तो नहीं है, और जब आप नंबर वन आईसीसी वर्ल्ड रैंकिंग में नंबर वन टीम के साथ मुकाबला कर रहे हैं, तो आपको भी अपनी बेस्ट टीम उतारनी पड़ेगी और Rohit शर्मा की कमी तो आज भी खलेगी।
Rohit शर्मा आज भी नहीं है, Rohit शर्मा आज भी आराम कर रहे हैं, आज आज भी आराम कर रहे हैं।
अब आज कौन सा कॉम्बिनेशन ट्राई हो रहा है हमें पता नहीं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि Ishan Kishan और Suryakumar Yadav, जिन दो खिलाड़ियों का आज इंटरनेशनल T20 क्रिकेट में डेब्यू हो रहा है, वो कुछ कमाल करें, क्योंकि कमाल हमने इनके बल्ले से देखा है। चाहे आईपीएल की बात करें, चाहे इससे पहले जो उन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट खेला है उसकी बात करें, और Suryakumar Yadav के पास तो बहुत कुछ है प्रूव करने के लिए, उम्र भी हो रही है।
बिल्कुल बहुत ज़्यादा हो रही है और यही मौके हैं, तीन चार पाँच जितने मौके हैं, क्योंकि अगर इनमें नहीं बुना पाओगे आप तो फिर T20 वर्ल्ड कप के लिए आपकी जो जगह है उसके ऊपर सवाल उठ जाएंगे।
हम्म। हाँ, वो खोती नजर आएगी। और सवाल अगर केएल राहुल की परफॉर्मेंस जैसी चल रही है वैसी कंसिस्टेंट रही तो उनकी जगह पर भी सवाल उठने शुरू हो जाएंगे।
नहीं, केएल राहुल की भी अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो ऑस्ट्रेलिया में जो उन्होंने T20 मैचेस खेले थे और ज़्यादा अच्छा कर सकते थे।
हाँ बिल्कुल,
बहुत ज़्यादा T20 में भी ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने अच्छा नहीं करा, जो तीन तीनों मैचेस उन्होंने खेले उसके बाद से ज़्यादा लंबा क्रिकेट खेले भी नहीं है। पहले मैच में भी थोड़े से मैं कहूँ थोड़े से उस जो उसमें नजर आए, थोड़े ईगर नजर आए कि मेरे को जाके तेज़ी से रन बनाने हैं। बड़े प्लेयर हैं केएल राहुल, बहुत बड़े प्लेयर हैं, बहुत बड़े प्लेयर हैं, थोड़ा सा समय बिताएंगे और आज तो इंडियन टीम को चेस करना है, तो उम्मीद करते हैं कि चेस करते समय जो आपकी चेजिंग चेजिंग मास्टर कहा जाता है आपकी टीम को,
प्रेशर में ईगर चेजिंग मास्टर्स आज मैदान में है और हम उम्मीद करते हैं कि अच्छे से चेज करेंगे, इंग्लैंड को धूल चटाएंगे। धूल ना चटा पाए तो कम से कम जीत के जरूर आएंगे।
ज्योत्सना कह रही है कि सीरीज एक एक से बराबर होगी, आज हो जाएगी।
<laughs> अब फिलहाल तो फिलहाल देखिए मैं मैं बहुत पॉजिटिव हूँ team india के लिए। मैंने तो ट्वीट भी ये किया था वैभव कि आ, कल पिछला मैच इंडिया हार जरूर गई है, लेकिन मैं अभी भी पॉजिटिव हूँ कि ये सीरीज इंडिया जीतेगी। अब जीतने की तो एक ही संभावना हो सकती है, तीन दो से जीतना।
बिल्कुल चार एक से भी जीत सकते हैं।
<laughs> तो आज का मैच जीतेंगे वो थोड़ा मुश्किल लगता है।
<laughs>
<laughs> वो मतलब आपको विरोधियों को भी देखना पड़ेगा, वो थोड़ा मुश्किल लगता है।
वर्ल्ड की नंबर वन टीम है,
हाँ, वर्ल्ड की नंबर वन टीम है और भरोसा करती है, बैक करती है अपने खिलाड़ियों को।
बिल्कुल
ये एक चीज मुझे ऐसा लगता है कि team india में कमी है और दूसरी विरोधी टीम से सीखने की जरूरत है, ना कि इनकी टेस्ट टीम से हम वो रोटेशन पॉलिसी वाली चीजें सीखें।
बिल्कुल
बहरहाल ये चर्चा हम यहीं समाप्त करते हैं। हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे, फिर हाजिर होंगे।
मिड इनिंग में।
मिड शो मिड शो हमारा आएगा जब ये एक इनिंग खत्म होगी और बीच में छोटा सा ब्रेक होगा, तो हम भी कोशिश करेंगे फटाफट आपसे बात करें, आपके सवालों के जवाब दें और उसके बाद पोस्ट मैच तो आपसे मुलाकात हम करेंगे ही। बहरहाल आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस चर्चा का हिस्सा बने, बहुत शुक्रिया।
मैदान पर जब विराट का बल्ला चलता है तो खबर बनती है।
और क्रिकेट की हर खबर बताते हैं हम आपको IndiaTV cricket YouTube channel पर, तो जरूर करें सब्सक्राइब और भूलें ना बेल आइकन दबाना। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।